Welcome to our classes students. जो आज का लेक्चर है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आज हम करेंगे इंटरमीडिएट वैल्यू थ्योरम, इसका दूसरा नाम है Darboux प्रॉपर्टी। ये जो आपको लेक्चर मिल रहा है ये क्लस्टर यूनिवर्सिटी के सिलेबस में है, सेमेस्टर थर्ड में, ठीक है। तो आपको थंबनेल में लिख के दिख जाएगा। तो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सबसे पहले मैं टॉपिक्स करूंगा और I hope वही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स एग्जाम में भी आएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आप अलग से कॉपी बनाना, ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मेरे साथ साथ करना। तो स्टेटमेंट क्या है, if f is continuous function, अगर एक एफ कॉन्टिन्यूस फंक्शन है किसी क्लोज इंटरवल ए बी में और एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी बराबर नहीं है, इसका मीनिंग ये होता है अगर एफ कॉन्टिन्यूस है तो एफ ऐसा होगा, कहीं से भी टूटेगा नहीं, ठीक है। और ये अगर ए पॉइंट है, ये इधर क्या है, ए पॉइंट है, और ये इधर क्या है, बी पॉइंट है, तो ए के कॉरस्पॉन्डिंग जो ऊपर आपको मिलेगा ये पॉइंट आपको मिलेगा एफ ऑफ ए और ये पॉइंट आपको मिलेगा एफ ऑफ बी। आप क्लियरली देख सकते हो जब मैं इसको बाई एक्स से जोड़ूंगा, सपोज ये वन है और एफ ऑफ बी कुछ टू या थ्री पे जुड़ेगा, तो एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी सेम नहीं है और ये क्लोज इंटरवल है ए और बी, तो ऐसे ए और बी में ऐसा कुछ फंक्शन दिखना चाहिए जिसमें जो एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी इक्वल किसके नहीं है, आपस में इक्वल नहीं है। तो ये प्रॉपर्टी क्या बोलती है कि अगर आप इसमें से, इधर में से, रुको मैं कलर चेंज करके बताता हूँ तुम्हें, ये प्रॉपर्टी बताती है अगर तुम इस ए और बी में से, ठीक है, कोई भी वैल्यू लोगे सी, जैसे आपने ए और बी में से कोई भी क्या ले लिया सी, और जो उसका एफ ऑफ सी निकालोगे, दोस्तों क्या निकालोगे, एफ ऑफ सी, वो भी एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी के बीच में ही लाई करेगा। मतलब कहने का मतलब है जैसे आपका एफ ऑफ ए आ रहा है वन और एफ ऑफ बी को जब आप ऐसे प्रोड्यूस करोगे वो आ रहा है थ्री, तो वन और थ्री के बीच में ही एफ ऑफ सी लाई करेगा। तो आपको दिख रहा है सामने इधर कहीं लाई करेगा। अगर आप सी इधर ले लोगे तब भी ये इधर लाई करेगा, अगर आप सी इधर ले लोगे तब भी ये इधर लाई करेगा, ठीक है। तो ऐसे होता है, इसको क्या बोलते हैं, इंटरमीडिएट वैल्यू थ्योरम की स्टेटमेंट। तो आपको फिलहाल ये डायग्राम पे तो नहीं जाना है, ये तो मैंने ऐसे आपको समझाने के लिए बनाई, ठीक है। तो आपको सीधे प्रूफ करना है, तो आइए प्रूफ स्टार्ट करते हैं। प्रूफ में सबसे पहले हम लेंगे, प्रूफ में हमने क्वेश्चन वाले ने क्या बोला है कि जो एफ ऑफ ए है और जो एफ ऑफ बी है वो सेम नहीं है, ठीक है। अगर एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी सेम नहीं है तो कोई एक बड़ा होगा कोई एक छोटा होगा, तो हम मान लेंगे we take, अगर एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी सेम नहीं है तो हमने मान लिया कि जो एफ ऑफ ए है वो छोटा है किससे, एफ ऑफ बी से, ठीक है। अब उसके बाद हम एक रियल नंबर मान लेंगे, let K be any real number, ठीक है। और ये जो के होगा वो किस हिसाब का होगा, such that f of a less than k less than f of b. देखो जो ये एफ ऑफ सी है ना, ये एफ ऑफ सी, इसको इन्होंने अभी के मान लिया, इसको मैंने क्या मान लिया, के। और जो के है, ये जो एफ ऑफ सी है किसके बीच में लाई कर रहा है, एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी के बीच में, वही बोल रहे हैं, ठीक है। अब उसके बाद वी शैल प्रूव, अब आपको प्रूव क्या करना है, वी शैल प्रूव, हमें प्रूव करना है there exist, we shall prove there exist some c belongs to A B. अब आपको प्रूव करना है कि जो ये ए और ये बी है इनके बीच में कोई एक सी आएगा और उस सी की वैल्यू क्या होनी चाहिए, के होनी चाहिए। वही तो मैंने बोला सी की वैल्यू एफ ऑफ सी और वो इसके बीच में लाई करेगी। और हम इस थ्योरी में मान के चल रहे हैं कि एक के वैल्यू है जो एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी के बीच में लाई कर रही है, उसके लिए एक सी एग्जिस्ट कर रहा है ए और बी में, such that f of c किसके इक्वल है, के के। ये हमें प्रूव करना है, वही बता रहा हूँ। We shall prove that there exist some c belongs to A B such that f of c is equal to k। अगर एफ ऑफ सी के के बराबर है और के एफ ऑफ ए और बी के बीच में लाई कर रहा है, तो यही तो हमारी Darboux प्रॉपर्टी है। आई होप आप समझ गए होंगे कि हमें क्वेश्चन में ये दिया है कि हमने एक नंबर ऐड कर दिया और हमें प्रूफ क्या करना है, f of c is equal to k। अब प्रूफ स्टार्ट होगा। कंसीडर, अब मैंने एक नया फंक्शन माना फाई ऑफ एक्स, ये आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है, और वो माना f of x minus k, ये आपने एक फंक्शन मान लिया। अब मैं बोल सकता हूँ दिस इंप्लाइज जो फाई ऑफ एक्स है ये आपका कौन सा फंक्शन हो गया, कॉन्टिन्यूस फंक्शन हो गया, किसके ऊपर, क्लोज इंटरवल ए बी में। अब ये कॉन्टिन्यूस फंक्शन क्यों हुआ उसका रीज़न मैं आपको बताता हूँ क्यों, क्योंकि जो एफ है, ये जो एफ दिया हुआ है क्वेश्चन में वो आपको पहले ही कॉन्टिन्यूस दिया है, ये जो एफ दिया है वो पहले ही क्या दिया है, कॉन्टिन्यूस। तो मैं वही रीज़न लिखा रहा हूँ, क्योंकि जो फाई ऑफ एक्स है वो एफ ऑफ एक्स और के से बना हुआ है, और जो एफ ऑफ एक्स है वो क्या है, कॉन्टिन्यूस है, ठीक है। और आपको पता है एफ ऑफ एक्स कॉन्टिन्यूस है और जो के है वो कांस्टेंट है, कांस्टेंट भी क्या होता है, continuous, and k is constant, constant भी क्या होता है, कॉन्टिन्यूस, और दो कॉन्टिन्यूस का माइनस अगेन क्या होता है, कॉन्टिन्यूस, इसलिए फाई ऑफ एक्स भी क्या बन गया, कॉन्टिन्यूस बन गया क्लोज इंटरवल ए बी पे। अब नाउ, अब क्वेश्चन में एक और चीज़ दी थी आपको, एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी बराबर नहीं है, ठीक है। तो इससे मेरे दिमाग में आता है कि क्यों ना मैं फाई ऑफ ए और फाई ऑफ बी निकाल के देखूं। देखो अगर मैंने फाई ऑफ ए निकाला, फाई ऑफ ए का मतलब है F of A minus K, और अगर मैंने फाई ऑफ बी निकाला तो उसका मतलब है f of B minus K, ठीक है, ये इसका मीनिंग है। अब ध्यान से समझना, जो के है वो इन दोनों के बीच में लाई कर रहा है, ठीक है। एफ ऑफ ए आया ये, ये आया एफ ऑफ ए और ये ऊपर आया के। एफ ऑफ ए छोटा है और के बड़ा है, अगर छोटे में से बड़ा माइनस करते हो तो आंसर नेगेटिव का आता है, ठीक है। और एफ ऑफ बी बड़ा है और के क्या है, छोटा है, अगर बड़ी वैल्यू में से छोटी माइनस करते हो तो आंसर पॉजिटिव का आता है। आई होप आपको ये समझ आ गया होगा कि लेस देन जीरो और ग्रेटर देन जीरो हमने कैसे लिखा है। ये एफ ऑफ ए है, ये कोई वन आंसर दे रहा है, के कोई टू दे रहा होगा, तो वन में से टू माइनस करोगे तो माइनस आएगा। एफ ऑफ बी थ्री दे रहा है और ये टू दे रहा है, थ्री में से टू माइनस करोगे तो प्लस आएगा, ठीक है। तो ये आपका ऐसे आया है। अच्छा, अगर एफ फाई ऑफ ए और फाई ऑफ बी एक नेगेटिव दे रहा है और एक पॉजिटिव दे रहा है, तो मैं लिख सकता हूँ ना, मैं क्या लिख सकता हूँ, therefore phi of A and phi of B are of opposite signs, इनके साइंस क्या हैं, अपोजिट है। अच्छा, फाई ऑफ ए नेगेटिव दे रहा है, ये लिखना नहीं है, मैं आपको ऐसे समझाने के लिए बता रहा हूँ। फाई ऑफ ए नेगेटिव बन, बन रहा है, अगर ये नेगेटिव बन रहा है तो ये कुछ माइनस फाइव बनेगा, अगर फाई ऑफ बी पॉजिटिव बन रहा है तो ये कुछ, अ, फोर बन जाएगा। अगर फाई ऑफ ए नेगेटिव है तो ऐसा होगा, फाई ऑफ बी पॉजिटिव है तो ऐसा होगा। बीच में कोई ना कोई एक ऐसा पॉइंट होगा ना जिस पे ये जीरो बनेगा, क्योंकि माइनस फाइव और फोर के बीच में वो जीरो बनता है, तो वही मैं लिख रहा हूँ। अगर ये अपोजिट साइन है, फिर मैं बोल रहा हूँ now phi is continuous in close interval A B, ठीक है। अगर ये कॉन्टिन्यूस है और जो फाई ऑफ ए और फाई ऑफ बी है वो आर ऑफ अपोजिट साइंस है, किस साइन में उनके साइन के अपोजिट, तो हमें एक ऐसा सी मिलेगा, देयरफॉर इसको बोलते हैं there exist, there exist C belongs to A B. हमें इस ए बी के बीच से, मतलब ये ए की वैल्यू है और ये बी है, और फाई ऑफ ए इसमें होगा phi of minus five, phi of B होगा फाई ऑफ फोर, तो फाई ऑफ ए और फाई ऑफ बी में एक ऐसा पॉइंट मिलेगा, क्योंकि कॉन्टिन्यूस है, कॉन्टिन्यू में चल रहा है, ठीक है, ऐसा पॉइंट मिलेगा जिसपे सी की वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी, ठीक है, such that phi of C is equal to zero. Book में सीधे सीधे बताया, मैं तुम्हें एग्जाम्पल देख के बता रहा हूँ, तो आई होप कि आप समझोगे। अगर फाई ऑफ सी जीरो हो गया तो आपने फाई इधर लेट किया था, ये लेट किया था फाई, तो इधर आप सी डाल दोगे एक्स की जगह, तो क्या बन जाएगा, f of C minus K is equal to zero. तो एफ ऑफ सी किसके इक्वल आ गया, के के इक्वल आ गया, ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ, आपने के लिया था एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी के बीच में, और आपने एक सी लिया था ए बी के बीच में। प्रूफ क्या हुआ, एफ ऑफ सी के के बराबर है। मतलब फंक्शन की अगर एक वैल्यू एफ ऑफ ए है, एक वैल्यू एफ ऑफ बी और दोनों सेम नहीं है, तो आप फंक्शन की कोई भी वैल्यू लोगे वो उनके बीच में ही लाई करेगी। इसको बोलते हैं इंटरमीडिएट प्रॉपर्टी, इसको बोलते हैं Darboux प्रॉपर्टी। आई होप कि आप इस इस प्रॉपर्टी को क्लियरली समझ पाए होंगे।